सर cuet की तैयारी ना क्लास ट्वेल्थ के बाद ही स्टार्ट करने वाला हूं मैं। क्लास ट्वेल्थ एक बार अच्छे से बोर्ड्स हमारे हो जाए मार्च में, उसके बाद ही cuet की तैयारी शुरू करेंगे। सर क्लास ट्वेल्थ तो अच्छे से हो नहीं रहा, अकाउंट्स में क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहे, बी एस टी में कुछ याद नहीं हो रहा, इकोनॉमिक्स के कंसेप्ट बड़े डिफिकल्ट लग रहे हैं और इंग्लिश मैथमेटिक्स ऊपर से। सर आपको पता है पांच पांच सब्जेक्ट है हमारे पास, इसमें आप कह रहे हो cuet की तैयारी कर लो, कैसे पॉसिबल है सर? हम स्कूल जाते हैं, हम अपने टाइम को कैसे मैनेज करें, सिर्फ संडे संडे छुट्टी होती है, क्लास ट्वेल्थ पढ़ना हमारे लिए मुश्किल होता जा रहा है और आप तो कह रहे हो सर cuet की तैयारी शुरू करने के लिए, सर कैसे ये चीज पॉसिबल है? तो बच्चों आप लोगों की भी अंदर ऐसे मन में भावनाएं आ रही होंगी कि यार क्लास ट्वेल्थ बिल्कुल ही अलग चीज है, cuet बिल्कुल ही अलग चीज है और क्लास ट्वेल्थ की तैयारी के बाद ही मैं कहीं ना कहीं cuet की तैयारी शुरू करूंगा, अभी से cuet की तैयारी करके क्या ही फायदा होगा। ठीक है, एक बार मार्च में एग्जाम हो जाएगा हमारा बोर्ड्स का, उसके बाद हमारे पास जो एक महीने का टाइम बचेगा अप्रैल के महीने में, मई के महीने में, तभी मैं cuet की तैयारी शुरू करूंगा। अभी से cuet की तैयारी शुरू करके क्या ही फायदा है। आप भले कह रहे हो सर, लेकिन आपकी बात में कोई लॉजिक नहीं है। चलो बच्चों, तो आज मैं आप लोगों के इस डाउट को भी क्लियर कर देता हूं। क्लास ट्वेल्थ और cuet के बारे में आपको डिटेल में एक्सप्लेन करता हूं, डिटेल में जो कंपैरिजन वो बताता हूं और आप लोगों को बताता हूं कि अभी से क्यों जरूरी है क्लास ट्वेल्थ के साथ साथ cuet की तैयारी करना। तो चलिए सबसे पहले आ, हम लोग क्या देख लेते हैं, cuet और क्लास ट्वेल्थ के Syllabus को देख लेते हैं डोमेन वाइज। अब आपको पता है कि cuet के अंदर आप लोग को लैंग्वेज लेना है, डोमेन लेना है और बच्चों जी टी लेना है। ठीक है, तो जी टी तो आप लोग के लिए बिल्कुल नया है, current affairs, G K, quantitative aptitude, logical reasoning बिल्कुल नया है। इंग्लिश हिंदी आपकी लैंग्वेज है, वो आपके लिए थोड़ी सी नहीं पड़ जाएगी, लेकिन डोमेन के सब्जेक्ट की अगर मैं आज बात करता हूं और खासकर कॉमर्स डोमेन के सब्जेक्ट जो कि तीन है, अकाउंट्स, बी एस टी, इकोनॉमिक्स, तो उनका Syllabus क्या होने वाला है वो आप जो है आराम से बैठ के देख लीजिए। देखो बेटा, ये अकाउंटेंसी का Syllabus है। पार्टनरशिप फंडामेंटल से कहानी शुरू होती है, valuation of goodwill, change in profit sharing ratio, admission, retirement, debt, dissolution, share capital, debentures, financial statement of a company, financial statement analysis, accounting ratio और कैश फ्लो पोजीशन। मैं कहूंगा भैया बारह चैप्टर्स हैं टोटल टोटल अगर मैं बात करता हूं क्लास ट्वेल्थ के Syllabus में। ये जो बेटा आपको पिंक कलर का बॉक्स यहां पे नजर आ रहा है, ये वो चैप्टर्स हैं जो क्लास ट्वेल्थ में तो नहीं आते लेकिन cuet में आते हैं, मतलब क्लास ट्वेल्थ के लिए डिलीटेड है परंतु cuet में आपको देखने का मौका मिलेगा। Not for profit organisation, redemption of debentures, overview of computerised accounting system, using computerised accounting system, C A S जिसको शॉर्ट में मैंने लिखा हुआ है, database management system, electronic spreadsheet. बेटा ये अकाउंट्स के वो चैप्टर्स हैं जो क्लास ट्वेल्थ में नहीं आते लेकिन cuet में आते हैं। यहां से आपको एक चीज क्लियर है कि cuet में ये पूरा Syllabus आ रहा है जिसका एक छोटा सा पार्ट बोर्ड्स में आ रहा है और एक पार्ट बोर्ड्स में नहीं आ रहा है, cuet में आ रहा है। यानी कि <clears throat> जो आपका cuet की प्रिपरेशन है वो एक वाइडर कंसेप्ट है, बोर्ड्स एक नैरो कंसेप्ट है।
Boards CUET की प्रिपरेशन के अंडर आ रहा है, इससे हमें ये बात पता लगती है, क्योंकि अगर हम CUET की तैयारी करेंगे तो हम इन टॉपिक्स की तैयारी तो करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ हम इन टॉपिक्स की तैयारी भी अपने आप ही कर लेंगे, हमें इसके लिए अलग से एफर्ट मारने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बात कर लेते हैं बिजनेस स्टडीज की। Nature and significance of management, principles of management, business environment, planning, organising, staffing, directing, controlling, financial management, financial market, marketing और कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट। ये वो चैप्टर्स हैं जो क्लास ट्वेल्थ में आते हैं, लेकिन ये वो चैप्टर है एंटरप्रेन्योरशिप का जो क्लास ट्वेल्थ में नहीं आता परंतु CUET में आता है। अगेन वही बात, CUET एक वाइडर कंसेप्ट है, क्लास ट्वेल्थ एक नैरोवर कंसेप्ट है जो कि उसके अंदर आ रहा है। अगर आप CUET की तैयारी करेंगे बीएस बीएसटी की, तो इन सारे चैप्टर्स को पढ़ेंगे जिसमें क्लास ट्वेल्थ अपने आप कवर हो जाएगा। इकोनॉमिक्स में आ जाते हैं। इकोनॉमिक्स में introduction to micro economics, consumer behaviour and demand, national income, determination of income and employment, money banking, government budget, economy, balance of payment, human capital formation, rural development, employment, sustainable economic development, development experience and economic reforms. ये कुछ चैप्टर्स हैं, ये कुछ कुछ यूनिट्स हैं। दो चैप्टर्स ऐसे हैं जो अगेन क्लास ट्वेल्थ में नहीं आ रहे और CUET में आ रहे हैं। अगेन वही वाला कंसेप्ट है कि अगर मैं CUET की तैयारी करूंगा तो मेरा CUET की तैयारी के अंदर क्लास ट्वेल्थ की तैयारी अपने आप हो जाएगी। लेकिन सर ये तो बात हो गई, आपने हमको Syllabus बता दिया, ठीक है, हम आपकी बात समझ गए कि अकाउंट्स में चार पांच चैप्टर, बीएसटी में एक चैप्टर और इकोनॉमिक्स में दो चैप्टर ऐसे हैं जो क्लास ट्वेल्थ में नहीं आते परंतु CUET में आते हैं। बच्चों आप लोगों को यहां तक की कहानी क्लियर है? अभी आगे की कहानी समझते हैं और डिटेल में कंपैरिजन समझते हैं दोनों का। ये तो हो गई Syllabus की बात, और Syllabus समझ के आपको इतना आइडिया लग गया होगा कि अगर आप CUET की तैयारी करोगे तो क्लास ट्वेल्थ की तैयारी अपने आप हो जाएगी। ठीक है, बहुत शानदार। अब कुछ और पॉइंट्स पे कंपैरिजन कर लेते हैं। वो पॉइंट्स हैं ये जो आपके सामने है। देखो बोर्ड्स का पेपर यार सब्जेक्टिव होता है, यानी कि आपको लाइन बाय लाइन हर चीज लिख के आनी होती है। ठीक है, आपको क्या करना होता है बच्चों, आपको लाइन बाय लाइन हर चीजें यहाँ पे बोर्ड्स में आप लिख के आते हो, इसे हम सब्जेक्टिव कहते हैं। ठीक है, लेकिन अगर आप CUET के पेपर की बात करते हो तो ये चार ऑप्शन वाला पेपर होता है जिसको आप लोग ऑब्जेक्टिव या एमसीक्यू बेस्ड पेपर भी कहते हो, जिसमें एबीसीडी में से आपको एक टिक करना होता है। Boards अस्सी मार्क्स का होता है। CUET का डोमेन, एक डोमेन का जो सब्जेक्ट है वो दो सौ नंबर का होता है। Boards सिर्फ ऑफलाइन मोड पे होता है, कभी भी ऑनलाइन नहीं होगा। लेकिन CUET इस साल ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में हुआ था। वो अलग बात है कि दो हज़ार पच्चीस में बात हो रही है कि सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन मोड में भी हो जाए, ठीक है, ऑफलाइन खत्म हो जाए, लेकिन फिलहाल की अगर बात करते हैं तो ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में CUET होता है। Boards के अंदर कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन बच्चों CUET के अंदर आपको निगेटिव मार्किंग देखने का मौका मिलेगा। अब निगेटिव मार्किंग आपके लिए थोड़ा सा डीमेरिट लेके आती है, क्योंकि अगर आप क्वेश्चन गलत करते हो तो फिर वहां पे आपको दिक्कत आती है। ठीक है, अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हो तो आपके जो पांच नंबर हैं वो तो जाएंगे ही जाएंगे, प्लस एक नंबर निगेटिव मार्किंग का और कटेगा। समझ गए ना? जैसे मान लीजिए मैंने क्वेश्चन नंबर इक्कीस गलत किया है तो इक्कीस गलत करने के पांच नंबर तो गए ही गए, प्लस एक नंबर और गया निगेटिव मार्किंग है, तो मेरे टोटल एक क्वेश्चन गलत करने पे छह नंबर कटेंगे और एक क्वेश्चन सही करने पे मुझे पांच नंबर मिलेंगे, तो एक नंबर की यहां पे निगेटिव मार्किंग है।
Boards के लिए अगर आप अस्सी नंबर का पेपर देने जाते हो तो आपको टाइम मिलता है तीन घंटे का, लेकिन cuet के लिए दो सौ नंबर का पेपर आप देने जाते हो तो अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स में मिलते हैं साठ मिनट और बी एस टी में मिलते हैं पैंतालीस मिनट। ये भी चक्कर है, नंबर ज्यादा है मगर टाइम कम है। यहां पे नंबर कम है लेकिन टाइम ज्यादा है, ठीक है। आप लोग जब बोर्ड्स की तैयारी करते हो तो बच्चों मार्च अप्रैल से ही लग जाते हो, लग जाते हो ना। फिर आप मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर हाफ ईयरली, अक्टूबर नवंबर प्री बोर्ड, दिसंबर, उसके बाद जनवरी प्री बोर्ड टू, फिर फरवरी तैयारी करके मार्च में पेपर। आपने पूरा एक साल यहां पे दिया, मार्च टू मार्च का सर्किल यहां पे आपके लिए घूमा। लेकिन अगर आप cuet की बात करो तो जो आज आप सोचते हो उसके हिसाब से आप cuet की तैयारी मात्र एक महीने करने वाले हो, और वो है आपका अप्रैल का महीना। मार्च में बोर्ड्स, अप्रैल में cuet की की प्रिपरेशन और मई में cuet का पेपर दे के आओगे। जो आज आपकी सोच है, जो आज आप सोच रहे हो वो यही है कि एक महीने में मेरा cuet का सब कुछ कवर हो जाएगा, मैं एक महीने के अंदर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लूंगा, मैं एक महीने के अंदर एक्यूरेसी की बात कर लूंगा, मैं एक महीने के अंदर टाइम मैनेजमेंट की बात कर लूंगा, मैं एक महीने के अंदर सारी चीजें कवर कर लूंगा। यह आप लोग को अभी लग रहा है। और हाफ ईयरली प्री बोर्ड होते हैं तो बोर्ड्स की प्रायर प्रिपरेशन भी हो जाती है, लेकिन cuet की कोई प्रायर प्रिपरेशन आप लोग नहीं करते हो। अब सवाल यह कि क्या ये थिंकिंग सही है? तो बच्चों मेरा ऐसा मानना है कि ये थिंकिंग पूरी तरीके से गलत है। मैंने आपको लॉजिक बताया, लॉजिक ये कहता है कि अगर आप cuet की पढ़ाई कर रहे हैं तो उसमें बोर्ड्स अपने आप कवर हो जा रहा है, ठीक है। सिंपल सी बात है, लॉजिक भैया मेरा लॉजिक ये कहता है कि cuet की तैयारी करने पे बोर्ड्स अपने आप कवर हो रहे हैं। Syllabus की अगर बात की जाए, क्वेश्चंस की बात की जाए, जब आप हम लोगों से पढ़ते हो, हम लोग आपको बोर्ड्स ओरिएंटेड चीजें भी करवाते हैं और cuet ओरिएंटेड चीजें भी करवाते हैं, यानी कि एमसीक्यूज भी करवाते हैं और केस स्टडी या न्यूमेरिकल क्वेश्चन जैसे बोर्ड्स में आने वैसे भी प्रैक्टिस करवाते हैं। तो वो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। अब बात करते हैं एक्यूरेसी, टाइम मैनेजमेंट और कहीं ना कहीं निगेटिव मार्किंग की। तो देखो बेटा, cuet के पेपर में एक्यूरेसी का होना बहुत जरूरी है। अगर मैं चालीस क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ रहा हूं तो मेरे चालीस में से चालीस सही हो, ये बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर एक भी दो भी क्वेश्चन गलत हुए तो आप कंपटीशन में थोड़ा पीछे आ जाते हो, क्योंकि cuet एक कॉम्पिटेटिव पेपर है, ऑल इंडिया लेवल पे हो रहा है। अब आते हैं टाइम मैनेजमेंट पे। सर टाइम मैनेजमेंट करना क्यों जरूरी है? आप खुद लगा लो कि आपको अकाउंट्स के अंदर, आप मान लो अकाउंट्स के अंदर आप लोगों को चालीस क्वेश्चन करने हैं, और वो भी कितनी देर में, वो भी साठ मिनट में। चालीस क्वेश्चन साठ मिनट में आपको करने हैं, तो आप लगा लो कि एक मिनट में आपको कितने क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। अगर आप यही हाल इको का भी है, अगर आप बी एस टी की बात करते हो तो आप लोग को चालीस क्वेश्चन करने हैं और टाइम सिर्फ और सिर्फ पैंतालीस मिनट्स का मिलने वाला है, यानी कि शुरुआत से ही आपको टाइम मैनेजमेंट और एक्यूरेसी दोनों के ऊपर यहां पे काम करना पड़ेगा। और बच्चों इसीलिए ये वीडियो आपके मैं लेके आया ताकि आप ये बात समझ जाएं कि क्लास ट्वेल्थ एंड cuet अलग नहीं है। जितने बच्चे ये सोचते हैं ना कि क्लास ट्वेल्थ अलग है, cuet अलग है, क्लास ट्वेल्थ में हम आ, जो है एम सी क्यू की प्रैक्टिस नहीं करेंगे, वो हम cuet के आने पे करेंगे। हम cuet के लिए बिजनेस स्टडीज में केस स्टडी की प्रैक्टिस नहीं करेंगे, वो हम आ, क्लास ट्वेल्थ में ही करेंगे। ये सोच बिल्कुल ही गलत है, क्योंकि बेटा जब आप केस स्टडी की प्रैक्टिस करते हो तो आपको जब दिमाग में अटैक करता है कि अच्छा ये केस स्टडी इस चैप्टर से है, तो वो cuet के लिए भी फायदेमंद है और वो क्लास ट्वेल्थ के लिए भी फायदेमंद है। जब आप cuet के लिए एम सी क्यू प्रैक्टिस करते हो तो आपका दिमाग में आता है कि यार ये जो एम सी क्यू मैंने लगाया ये क्लास ट्वेल्थ में भी आ सकता है एंड cuet में भी आ सकता है। तो तैयारी किसी की भी हो, दोनों पेपर की तैयारी हो रही है। आप क्लास ट्वेल्थ की करें तो भी आप cuet प्रिपेयर कर रहे हो, आप cuet प्रिपेयर कर रहे हो तो भी आप क्लास क्लास ट्वेल्थ की तैयारी भी कर रहे हो। तो कुल मिला के कहानी इतनी सी है कि बेटा आपको बड़े कंसेप्ट पे फोकस करना है, जो कि है आपका cuet का कंसेप्ट। क्लास ट्वेल्थ की तैयारी उसमें अपने आप ही हो जाएगी। एंड अगर आप बात करते हो Commerce Adda twenty four seven channel की, यहां पे आपको अच्छे तरीके से पढ़ाया जा रहा है। बट बेटा क्या होगा, इस पूरे साल इस पूरे साल ना, ये जो पूरा दो हज़ार चौबीस से लेकर दो हज़ार पच्चीस का साल है ना, उसमें आप लोगों को कुछ ऐसे लोगों की जरूरत है जो आपको ये सारी चीजें बता पाए कि cuet में क्या करना है, कैसे करना है, वो अच्छे एमसीक्यूज कौन से होंगे, क्या अप्रोच होना चाहिए एमसीक्यू लगाने का, मॉक टेस्ट अच्छे कहां पे मिलेंगे, cuet ओरिएंटेड स्टडी मटेरियल कहां पे मिलेगा। ये ऐसे मेंटोर्स की, ऐसे गुरुओं की आपको जरूरत है। और ये सारे मेंटोर्स या ये सारे गुरु जिन्होंने पहले भी बहुत शानदार रिजल्ट दिया हुआ है cuet में एंड क्लास ट्वेल्थ में, वो आप लोगों को मिलेंगे समर्थ टू पॉइंट ओ बैच के अंदर। और ये बैच आपको कहां मिलेगा? ये बैच आपको मिलेगा अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की एप्लीकेशन पे। तो देखो यार, सबसे पहली बात तो ये, आप लोगों को अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है, अपने आप को साइन अप लॉग इन कर लेना है। ये बैच आपको मैं दिखा दूंगा कैसे मिलेगा, लेकिन इस बैच के अपने फायदे हैं। देखिए, फायदा नंबर एक, ये सारे टीचर cuet की तैयारी करा रहे हैं, है ना, और इसमें जीटी भी है, इसमें इंग्लिश भी है, इसमें डोमेन भी है, इसमें हिंदी भी है, यानी कि लैंग्वेज, जीटी, डोमेन, सारी चीजें यहाँ पे कवर हो रही हैं। तो ये तो हो गई समर्थ टू पॉइंट ओ बैच की बात जो इस समय करंटली रन हो रहा है। बट बेटा अगर आप अब से लेकर cuet का पेपर हो जाने तक सारे बैचेस का एक्सेस चाहते हो तो वो आपको महापैक में मिलेगा। कैसे मिलेगा देखिए, महापैक में आप लोगों को प्रिंटेड किताबें मिल रही हैं, आपको सारे cuet बैचेस का एक्सेस मिल रहा है। जो आपके सीनियर्स हैं जो पेपर निकाल चुके हैं और अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज में इस समय पढ़ाई कर रहे हैं, वो आपको मेंटोरशिप देंगे। अनलिमिटेड टेस्ट आपको मिलने वाले हैं, मतलब मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करने के लिए आपको कहीं इंटरनेट पे भागना नहीं पड़ेगा। इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, उस व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर लो, ऐसा कुछ नहीं करना पड़ेगा। एंड साथ ही साथ आपको वीडियो कोर्सेज भी मिल रही है, लाइव क्लासेस प्लस रिकॉर्डिंग भी मिल रही है। आपको कुछ नहीं करना है, सबसे पहले तो आपको इस कूपन कोड को अपनी कॉपी में कहीं पे रजिस्टर वगैरह में ऊपर की तरफ नोट कर लेना है। अब मैं आपको बताता हूं कि आपको ये सारी चीजें कहां मिलने वाली हैं। तो बच्चों सबसे पहले आपको जाना है अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन पे। मैं तो यहां वेब वर्जन खोल रहा हूं, बट आप कोशिश करना कि आप ऐप जरूर इंस्टॉल कर लो। आप ऑल कोर्सेज पे जाओगे, आप ऑल कोर्सेज में जाके U G P G entrance exam पे जाओगे, आप cuet यूजी पे जाके cuet कॉमर्स पे जाओगे, and when you apply Samarth two point o batch, right, चलिए तो बेटा यहाँ पे जब आप इस कोड को, मेरे कोड को अप्लाई करोगे तो ये जो आपका समर्थ टू पॉइंट ओ बैच है ये आपको लगभग लगभग नौ हजार चार सौ रुपए का पड़ेगा। अभी जो इसका इनिशियल प्राइसिंग है वो है ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे, जैसा आप देख सकते हो। एंड अगर आप इस बैच के बारे में डिटेल में समझना चाहते हो तो वो भी मैं आपको समझा देता हूं। हाँ, इस बैच की वैलिडिटी बारह महीने की है, सारे टीचर्स यहाँ पे हैं और डिटेल में मैं आपको सारी चीजें बता देता हूं। ये देखिए, आपको यहाँ पे टेस्ट सीरीज मिल रही है, आप आराम से बैठ के पढ़ सकते हो और एंड अपने पेरेंट्स को भी ये भरोसा दिला सकते हो कि यार यहाँ पे बहुत तगड़े तरीके से पढ़ाई होगी। ई बुक आपको मिल रही है, आपको ऑनलाइन लाइव क्लासेस मिल रही हैं। आप बेटा जब स्टडी प्लान पे जाओगे ना तो यहाँ पे कौन सा टीचर कब क्या पढ़ा रहा है ये भी आपको यहाँ पे नजर आएगा। जैसे बी एस टी में आप जाते हो तो ये देखिए, आज अगर तारीख है दस जुलाई या ग्यारह जुलाई तो आपको यहाँ पे टॉपिक का नाम और यहाँ पे टाइम मिल जाएगा कि Harsh Sir कब क्लास ले रहे हैं, अमन सर कब क्लास ले रहे हैं, प्रिंस सर कब क्या पढ़ाने वाले हैं, इन सारी चीजों के बारे में भी आपको आइडिया मिल जाएगा। तो बच्चा पार्टी, I hope कि आप लोग सारी बात समझ चुके हैं, ठीक है। एंड अब ये समय आ चुका है कि आप बड़े गोल के ऊपर फोकस करें। बड़ा गोल क्या है? बड़ा गोल हमारा cuet है, क्योंकि बेटा क्लास ट्वेल्थ में अगर बहुत अच्छे नंबर आ भी गए पर cuet क्रैक नहीं हुआ तो आप क्लास ट्वेल्थ में बहुत अच्छे नंबर लाके भी किसी ऑर्डिनरी सी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करेंगे। एंड अगर cuet क्रैक हो जाता है तो आपको एक बेहतर यूनिवर्सिटी मिलती है, एक बेस्ट यूनिवर्सिटी मिलती है, इंडिया के टॉप मोस्ट कॉलेज में एडमिशन मिलता है, तो आपका जो आगे का करियर है वो भी काफी ज्यादा ब्राइट होने वाला है। तो I hope बच्चा पार्टी आप लोगों को ये कंपैरिजन वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट करके जरूर बताना, अगर कोई और कंपैरिजन वीडियो भी तुम्हारी डिमांड में है तो जरूर बता देना। And thank you very much, all the very best and जय हिंद।